तो नमस्कार दोस्तों, भू राजनीतिक दबाव के बावजूद भी Shiba Inu के जो Officially हैंडल है उससे एक बात कही गई है कि Shiba Inu अपना ऑल टाइम हाई कब ब्रेक करने वाला है, क्योंकि ऑल टाइम हाई के लिए लगभग 90-80% Shiba Inu को बढ़ना पड़ेगा, तब जाके ATH इसका टूटेगा। और यहाँ पर ATH टूटने के ऊपर एक बड़ा प्रेडिक्शन यहाँ पर आया है और ये ऐसे समय आया है जब हम इसराइल ईरान देख रहे हैं, रशिया यूक्रेन देख रहे हैं और भी कई कंट्रीज़ यहाँ पर इन्वॉल्व होती हुई दिख रही है और कई मुस्लिम कंट्रीज़ को भी आह्वान किया जा रहा है कि वो शामिल हो जाए। इन सब के बीच भू राजनीतिक दबाव और प्रेशर के बीच हम ये देख पा रहे होंगे कि यार Shiba Inu अपना ऑल टाइम हाई कब तोड़ रहा है। वैसे भी अगर हम देखें आज की कंडीशन में तो अक्टूबर महीने से काफ़ी उम्मीदें थी कि यार ये अक्टूबर मंथ बन के उभरेगा और इसमें हम एक बड़ा ऑल टाइम हाई बनते हुए देखेंगे Shiba Inu का। और शुरुआत जब नहीं हुई थी अक्टूबर की, उससे पहले ही संकेत मिल गए थे कि कैसे अचानक Shiba Inu चालीस मतलब चौदह के लेवल से सीधे बीस के लेवल पर पहुंच गया था चार जीरो के साथ पॉइंट के बाद। बट हुआ उल्टा, जैसे ही इसराइल ईरान हुआ मार्केट फिर से क्रैश हो गया। BTC से जो उम्मीद थी वो हुई नहीं, BTC उल्टा साठ हज़ार के लेवल पर आ गया था, तो उल्टी स्थिति यहाँ पर निर्मित हो गई। लेकिन फिर भी यार यहाँ पर इसराइल की तरफ से कोई पलटवार ईरान के ऊपर नहीं किया गया है, तो वो देखते हुए यहाँ पर स्थिति सुधरती हुई ज़रूर दिख रही है। लेकिन यार देश है, पता नहीं कब क्या कर दे, कौन सी घटना इनको बुरी लग जाए, तो वो एक अलग विषय है। लेकिन फिर भी Officially तौर पर Shiba Inu का ऑल टाइम हाई ब्रेक के बारे में कहा गया है। अगर आप एक चीज़ गौर करेंगे तो BTC यहाँ पर बढ़त डेढ़ परसेंट दिखा रहा है आज चौबीस घंटे में। मीम टोकन में कुछ आश्चर्यजनक संकेत और कुछ यहाँ पर मैं आपको डेटा आंकड़े दिखा रहा हूँ, जरा गौर से देखिए Shiba Inu को। Shiba Inu 24 घंटे में पाँच परसेंट छः परसेंट बढ़ गया है। अन्य मीम टोकन की तुलना में देखोगे Pepe, Doge, Bonk, Floki, Popcat, Brett सभी डाउन है। अकेला यहाँ पर Shiba Inu बढ़ गया है। आखिर ऐसा क्या है, यही पर बताने वाला हूँ क्यों ऐसा हुआ है, आखिर क्या चल रहा है मार्केट में। मार्केट में अगर आप देखोगे तो कुछ कोइन यहाँ पर बढ़ गए हैं और कुछ कोइन यहाँ पर गिरे हुए हैं या फिर बहुत कम बढ़े हैं। तो इसके पीछे रीज़न क्या है, बहुत सा बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर सामने हैं आप लोगों के लिए, सभी को डिस्कस करूँगा। एंड तक वीडियो देखना, पसंद आए तो चैनल के साथ जुड़ जाना सब्सक्राइब करके। वर्तमान में अगर आप यहाँ पर देखें तो बताया गया है Shiba Inu officially post about Shiba hitting new all time high. इसमें क्या कुछ कहा गया है, अगर आप यहाँ गौर से देखें तो बोला गया है Shiba Inu ecosystem team ने Shiba के नए ऑल टाइम हाई ATH पहुँचने के संबंधित एक नया पोस्ट एक्स पर प्रकाशित किया। अक्टूबर में इन्वेस्टरों को पूरी उम्मीद नहीं हुई कि Shiba Inu जैसी विभिन्न क्रिप्टो करेंसी मतलब इस टाइप की क्रिप्टो करेंसी उछाल आएगी, बट I और एक अच्छे लेवल पर पहुंची। उसके बाद हम देख रहे हैं कि लॉन्ग टर्म और मध्य पूर्व के बढ़ते राजनीतिक तनाव के कारणों से अक्टूबर वैसा एक्सपेक्ट नहीं दे पाया जैसा कि उम्मीद थी।
लेकिन इन्वेस्टरों को यहाँ पर लग रहा है कि अक्टूबर में Shiba Inu का प्रदर्शन अच्छा रह सकता है। बताया गया है कि क्रिप्टो बाजार में बाकी हिस्सों की तरह Shiba Inu ने भी इस महीने की शुरुआत में भारी जो है गिरावट देखी है और बताया गया है कि जो Shiba Inu की प्राइस है वो 27 सितंबर को तीन महीने के ऑल टाइम हाई पर थी, उच्चतम स्तर पर थी, जो 21 का लेवल था चार जीरो के साथ। इसमें 23 परसेंट तक गिरावट आ गई है, आज के टाइम पर 16 के लेवल पर है। बताया गया है कि इस महीने की शुरुआत से Shiba Inu में 11 परसेंट गिरावट आई है, जो सबको पता है। और फिर भी कई Shiba Inu समुदाय सदस्य डाउन ट्रेंड के बीच Shiba से आश्वस्त है कि उनका मानना है कि Shiba Inu 2024 एंड 2025 में अपना ऑल टाइम हाई यहाँ पर ब्रेक करेगा। इन्वेस्टरों को और एक्सपर्टों को यही उम्मीद है और ऑब्वियसली इस लेवल तक भले ही गिरावट है लेकिन ऑल टाइम हाई यहाँ पर 24-25 में तोड़ देगा और मेरे हिसाब से इससे ज़्यादा ही बेटर परफॉर्मेंस करेगा। लेकिन यहाँ पर उठापटक वही है कि यार इजराइल ईरान क्या होता है, इनका घटनाक्रम किस टाइप से बढ़ता है। अगर ये ज़्यादा बुरी स्थिति में पहुंच गया तो ज़रूर यहाँ पर थोड़ी सी डमाडोल स्थिति रहेगी, लेकिन फिर भी Shiba Inu नए ऑल टाइम हाई के बारे में ट्वीट कर रहा है, जिसमें टीम के Officially तौर पर यहाँ पर बताया गया है कि खुले विचारों का एक संदेश पोस्ट किया, जिसमें समर्थकों से बताने के लिए कहा गया कि Shiba एक नए ऑल टाइम हाई पहुँचने से पहुँचने का इरादा रखता है। और एक ट्वीट यहाँ पर आता है जिसमें यह कहा गया है कि जब Shiba एक नए ऑल टाइम हाई पर पहुँचेगा तो मैं जाऊँगा। अब ये कहाँ जाएंगे ये थोड़ी मिस्ट्री है यहाँ पर कि आखिर कहाँ जाने का इनका प्लान है, जिसमें ये संदेश देते हैं कि सदस्यों को बताने का प्रोत्साहित कर रहे हैं कि किस टाइप की प्रतिक्रिया यहाँ पर आ रही है और इन्वेस्टरों को एक लॉन्ग टर्म विज़न के साथ आगे की तरफ जाने के बारे में बताया जा रहा है। अब ये स्थिति क्या होती है, आखिर कुसामा कहाँ जाने के बारे में बात कर रहे हैं, ये किसी को यहाँ पर अभी अंदाज़ा नहीं है दोस्तों। उधर अगर हम देखें तो Officially तौर पर जो विशेषज्ञ है उन लोगों को भी यहाँ पर उम्मीद है कि Shiba Inu 24-25 में बुल मार्केट में ऑल टाइम हाई ब्रेक कर देगा, क्योंकि तीन साल का लंबा इंतज़ार है ऑल टाइम हाई का। और मानना है इनका कि Shiba एक शून्य को समाप्त कर देगा और तीन जीरो के साथ वन के लेवल पर पहुंच जाएगा। और उनका मानना है कि Shiba Inu इकोसिस्टम के भीतर हो रहे सकारात्मक डेवलपमेंट्स इसकी वजह बनेंगे। इसके अलावा शिबेरियम के टी वी एल में उछाल से भी एक बर्न मैकेनिज्म यहाँ पर जो बर्निंग बड़े पैमाने पर होना है वो भी शामिल है और कई महीनों से इसमें रुचि बढ़ रही है, ऐसा देखने में आया है। तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो यही है कि आगामी बुल रन मार्केट में जो बुल रन की स्थिति बन रही है वो 2025 का जो इनका टारगेट है उस हिसाब से Shiba Inu में 1300 परसेंट तक का पंप की बात करें कही जा रही है और चार जीरो के साथ वन सिक्स से ये पंप यहाँ पर देखने को मिलेगा।
हालांकि ये सब स्थिति तब निर्मित होगी जब इसराइल ईरान थोड़ा सा थम जाए, और अभी यहाँ पर थमता हुआ ज़रूर दिख रहा है, लेकिन पता नहीं है कब क्या हो जाए। तो इस स्थिति में भी अगर और हम जैसे बुल मार्केट यहाँ पर ये तो एक छोटा सा टारगेट है, लेकिन अगर सब स्थिति सुधर गई तो यहाँ पर बुल रन की एक्सपेक्टेशन में हम जा सकते हैं। और बुल रन में हम देखेंगे कि Shiba Inu दो जीरो तक यहाँ पर किल कर सकता है अपनी, और दो जीरो किल करना मतलब Shiba Inu से एक अच्छी खासी उम्मीद कर लेना मार्केट से, क्योंकि रामोस ने अनुमान लगाया था कि अगले साल Shiba Inu तीन जीरो के साथ सत्रह के लेवल पर पहुंचेगा, उसमें नौ सौ इकतीस परसेंट की ग्रोथ होगी, ये रामोस ने स्पष्ट तौर पर कहा था। उसके अलावा भी सितंबर में एक नया ऑल टाइम हाई छुआ, ये भी यहाँ पर बताया गया है। तो एक कुल मिला के नब्बे परसेंट की एक रैली यहाँ पर चाहिए जो सब कुछ तोड़ देगी, और बाकी चक्र यहाँ पर बताया गया है कि चौबीस पच्चीस में कर देगा, क्योंकि ऑलरेडी Shiba Inu के जो डेवलपर डेवलपमेंट हुए हैं इन पर लोगों का विश्वास है। और अभी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक चीज़ निर्मित हो रही है कि Shiba Inu अभी चौबीस घंटे में पाँच परसेंट बढ़ा है, छः परसेंट, और अन्य मीम कॉइन जैसे पेपे, डॉग, बॉन्क, फ्लोकी, पॉपकेट ये डाउन हुए हैं। तो इसका मतलब विश्वास बढ़ रहा है Shiba Inu के ऊपर। अभी इससे पहले हमने चार दिन पहले भी यही स्थिति देखी थी कि विश्वास था Shiba Inu के ऊपर इन्वेस्टरों का, और यही स्थिति है कि पैसा तो Shiba Inu में आ रहा है, और इसी कारण से मार्केट का ऑल टाइम हाई तोड़ना कोई बड़ी भारी बात नहीं है यहाँ पर, क्योंकि कम्युनिटी सेंटीमेंट भी यहाँ पर बीस हज़ार वोट पड़े, उसके बावजूद छियासी परसेंट लोगों का मानना है कि बुलिश है, और बुलिश मार्केट में बुल रन के दोहराए पर बाईस परसेंट वॉल्यूम के साथ एक अच्छे खासे कमबैक के साथ मार्केट आगे जा रहा है। और अक्टूबर से जिस टाइप से एक्सपेक्टेशन है, अगर थोड़ी स्थिति सुधरती है भू राजनीतिक दबाव के चक्करों में, तो हम और स्थिति सुधरने के विषय में आगे हम बात कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी स्थिति रहेगी। और मीम टोकन में भी अच्छी खासी पंपिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी आपको। अभी हमारे पास इंतज़ार करने के अलावा कुछ भी नहीं है, इंतज़ार करो, वही हमारे पास बेटर ऑप्शन है। तो इस वीडियो में इतना ही था। I hope ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा ATH के बारे में जानने के विषय में। मिलते नए वीडियो में, नमस्कार। और चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया है तो कर लीजिए रेड बटन पर क्लिक करके ऐसे ही अपडेट पाने के लिए।